हेलो गाइस, तो गाइस कल बांग्लादेश और इंडिया के बीच टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का 47 नंबर का मैच खेला गया और उस मैच को इंडिया ने 50 रनों से जीत लिया। तो ये मैच कैसा रहा, किसने कितने रन मारे, किसने कितने विकेट लिए और कौन रहा मैन ऑफ द मैच, चलिए मैं आप लोगों को पूरी डिटेल बताता हूँ। उससे पहले दोस्तों, आप किस टीम को सपोर्ट कर रहे थे, बांग्लादेश या फिर इंडिया को, हमें comment में जरूर बताइएगा। दोस्तों कल के इस मैच में टॉस जीता था बांग्लादेश ने और उन्होंने पहले बॉलिंग करने का फैसला किया, जिसके बाद इंडिया की तरफ से ओपनिंग में आए थे Rohit Sharma और Virat Kohli. लेकिन यहाँ पे Rohit Sharma ने 11 गेंदों में 23 रन बनाकर आउट होकर चले गए और Virat Kohli भी आज अच्छे फॉर्म में दिखाई दिए। Virat Kohli भी 28 गेंदों में 37 रन ही बना पाए। यहाँ पे ऋषभ पंत ने भी एक अच्छी पारी खेलते हुए 24 गेंदों में 36 रन बनाकर आउट हो गए और पिछले मैच के हीरो रह चुके सूर्य कुमार यादव भी दो गेंदों में 6 रन बनाकर आउट हो गए। वहीं शिवम दुबे ने 24 गेंदों में 34 रन की पारी खेली और यहाँ पर हार्दिक पंड्या ने भी बहुत अच्छी पारी खेली, जहाँ पर उन्होंने मात्र 27 गेंदों में 50 रन बनाकर नाबाद लौटी। अक्षर पटेल ने भी 5 गेंदों में 3 रन मारे थे। यहाँ पर हमारी इंडिया टीम 20 ओवर खेलकर 5 विकेट गंवाकर एक सौ छियानवे रन बनाए। वहाँ बात करें बांग्लादेश की बॉलिंग की तो बांग्लादेश की तरफ से तंजीम साकिब और राशिद हुसैन ने दो-दो विकेट लिए थे। वहीं साकिब अल हसन ने भी एक विकेट लिए थे। अब दोस्तों बात करते हैं बांग्लादेश की बैटिंग की। यहाँ पर दोस्तों बांग्लादेश की तरफ से ओपनिंग की शुरुआत करने लिटिल दास और तंजीम हसन आए थे, लेकिन यहाँ पर लिटिल दास ने 10 गेंदों में 13 रन बनाकर आउट हो गए। तंजीम हसन ने भी 31 गेंदों में 29 रन बनाकर आउट होकर चले गए, जिसके बाद बांग्लादेश के कैप्टन नजमुल शांतनु ने एक अच्छी पारी खेलते हुए 32 गेंदों में 40 रन बनाकर आउट हो गए। यहाँ पर नंबर 4 पर तौहीद हृदय आए थे और वो भी 6 गेंदों में 4 रन बनाकर आउट हो गए, जिसके बाद साकिब अल हसन आते हैं और वो भी 7 गेंदों में ही 11 रन बनाकर आउट होकर चले जाते हैं। यहाँ पर राशिद हुसैन कुछ बड़े शॉट खेलते हुए 10 गेंदों में 3 छक्के और एक चौके की मदद से 24 रन बनाकर आउट हो जाते हैं। वहीं जाकिर अली 1, मेहंदी हसन 5 और तंजीम साकिब ने 1 रन बनाए थे। यहाँ पर बांग्लादेश की टीम ने 20 ओवर का मैच खेली और 8 विकेट गंवाकर सिर्फ 146 रन ही बना पाई। यहाँ पर बात की जाए इंडियन बॉलर्स के बारे में तो jasprit bumrah और अर्शदीप ने दो-दो विकेट लिए थे। कुलदीप यादव ने 3 विकेट लिए हैं। हार्दिक पंड्या ने भी 1 विकेट लिया है। तो कल का जो cricket मैच था, जब तक टीम इंडिया की बैटिंग चल रही थी तब तक मैच में रोमांच था, क्योंकि इंडिया की तरफ से काफी ज्यादा चौके छक्के देखने को मिल रहे थे। लेकिन जब बांग्लादेश की बैटिंग आई तो मैच काफी धीमे-धीमे चलता हुआ दिखाई दिया। फिलहाल दोस्तों ये था इंडिया और बांग्लादेश के बीच जो मैच था उसका पूरा अपडेट। इसके बारे में आपकी जो राय हो, आपका ओपिनियन हो, आप लोग हमें comment में जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दें और ऐसे ही वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बटन को जरूर दबा दें।